जय हिंद छात्रों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel AV_AnkitStudy में। तो प्रिय छात्रों, आज की वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए बहुत ही स्पेशल है जो कक्षा 10वीं की तैयारी कर रहे हैं, और उनके लिए आज के इस वीडियो में हम class 10th exam 2023-24 most important question top 10 question mathematics के यानी गणित विषय के हम क्वेश्चन लेकर आए हैं। ठीक है, यह 10 क्वेश्चन आपको बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह परीक्षा में अक्सर देखने को मिलते हैं। ठीक है, ये एमपी बोर्ड वालों के लिए क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, जिसमें जो भी, भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए हैं उन सभी से निवेदन है कि इस चैनल को अभी के अभी subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जारी हो सके। और जो क्वेश्चन मैं आज के इस वीडियो में बताऊंगा उनको मैं एक वीडियो में अलग से हल करके भी आपको बताऊंगा। ठीक है, तो चिंता ना करिए, आपको पूरे क्वेश्चन में हल करके बताऊंगा। तो बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की ओर। पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर H C F into L C M है। ठीक है, एचसीएफ और एलसीएम बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको परीक्षा में जरूर देखने को मिलते हैं हर बार। और यह क्वेश्चन जहाँ तक है 2 से 3 नंबर में आपको मिलेगा। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न और इसमें ज़्यादा कोई मगजमारी नहीं है, आपको बढ़िया तरीके से मैं समझाऊंगा और आप यह क्वेश्चन परीक्षा में करके जरूर आना। ठीक है, बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, ये परिमेय संख्या से लिया गया क्वेश्चन है और यह भी 2 से 3 नंबर में आपको मिलने को मिल जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर। तीसरा क्वेश्चन है, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। फर्स्ट है x square minus two x minus eight, second है four S square minus four S plus two. इसी प्रकार मैंने आपको 6 क्वेश्चन दिए हैं। तो आपको क्या करना है, इन सभी बहुपद को आपको सॉल्व करना है और उनकी क्या करना है, बहुपदों के शून्यक ज्ञात करना है और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच करना है। ठीक है, तो यह क्वेश्चन आपको कम से कम 4 से 5 नंबर में आपको यह क्वेश्चन देखने को मिलता है। ठीक है, और बड़ा ही आसान तरीके से मैं आपको इसको समझाऊंगा, बहुत ही सरल है। आप इसको परीक्षा में अच्छी तरीके से करके आएंगे, यह मुझे लगता है, और विद्यार्थी अपनी मेहनत कर रहे हैं। ठीक है, चौथा क्वेश्चन है, कक्षा 10th के 10 विद्यार्थियों ने एक गणित की पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो तो प्रतियोगिता से भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, यह भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को भी आपको जरूर करके जाना है। यह क्वेश्चन आपको कम से कम पाँच नंबर में नंबर में आपको देखने को मिलेगा। छठवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अनुपातों A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न रैखिक समीकरणों के युग संगत या असंगत हैं। मैंने यहाँ पे कुछ समीकरण दिए हुए हैं, तो आपको इन सभी समीकरणों में से आपको क्या करना है, इसका यूज करके तुलना करना है और ज्ञात करना है कि निम्न समीकरणों के युग्म संगत हैं या असंगत हैं। पहला क्या है, three x plus two y equal five, two x minus three y equal seven. ठीक है, इसी प्रकार सेकंड है two x minus three y equal eight और four x minus six y equal nine, और इसी प्रकार तीसरा भी है और चौथा भी है। ठीक है, छठवां क्वेश्चन है, गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात कीजिए। द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन क्या है, x square minus three x minus ten equal zero. Second question है टू, यह देखो बहुत ही महत्वपूर्ण, सबसे पहले मैं आपको इम्पोर्टेंट बता दूँ कि यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। कम से कम यह पाँच से छः नंबर में क्वेश्चन आते हैं, तो इन क्वेश्चनों को आपको अच्छी तरीके से हल करके जाना है। जो भी विद्यार्थी मेरे इस चैनल पर नए हैं उन सभी से निवेदन है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी के अभी इस चैनल को subscribe कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जारी हो सके। ठीक है, बढ़ते हो सातवें क्वेश्चन की ओर। तो सातवां क्वेश्चन है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, इसको मैं बोलूँगा मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, क्योंकि यह क्वेश्चन आपको हर बार परीक्षा में देखने को मिलता है। और जो भी विद्यार्थी कक्षा दसवीं की तैयारी कर रहे हैं उनका पेपर मार्च में होगा, तो यह क्वेश्चन आप जरूर करके जाए क्योंकि यह क्वेश्चन आने वाला है। ठीक है, बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की ओर। दी हुई एपी के प्रथम पद लिखिए, जबकि प्रथम पद ए और सार्वांतर डी निम्नलिखित हैं। पहला क्वेश्चन है ए बराबर दस, बी बराबर दस। दूसरा क्वेश्चन है ए बराबर माइनस दो और डी बराबर जीरो। इसी प्रकार मैंने पांच क्वेश्चन लिखे हैं, तो आपको इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से करके जाना है। ठीक है, बढ़ते हैं हम नौवें क्वेश्चन की ओर। नौवें क्वेश्चन में मैंने कुछ ऐसे क्वेश्चन लिए जो कि परीक्षा दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आपको इन सभी क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से करना है क्योंकि यह जो क्वेश्चन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो क्वेश्चन मैंने लिए हैं यह परीक्षा में आते हैं। ठीक है, ठीक है, संख्याएं बदल सकती हैं लेकिन क्वेश्चन आपको यही देखने को मिलेगा। क्या दिया है, क्या ए पी ग्यारह आठ पाँच दो का एक पद माइनस एक सौ पचास है क्यों? इसी प्रकार दूसरा क्वेश्चन है, ए पी में पचास पद हैं जिसका तीसरा पद बारह है और अंतिम पद एक सौ छः है, इसका उनतीसवां पद आपको ज्ञात करना है। ठीक है, इसी प्रकार तीसरा क्वेश्चन भी दिखा है और इसी प्रकार चौथा क्वेश्चन भी है। चौथा क्वेश्चन आप बहुत ही अच्छी तरीके से करें क्योंकि यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और पाँच नंबर में आपको जरूर आएगा। क्या दिया है, ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छः से विभाज्य है। बढ़ते हैं उसी नौवें क्वेश्चन के पांचवें में, एक एपी में ए बराबर पाँच, बी बराबर तीन और ए एन पचास दिया है, एन और एस एन ज्ञात करना है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है एल बराबर अट्ठाईस, एस बराबर एक सौ चौवालीस और कुल नौ पद हैं, ए ज्ञात कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है डी बराबर पाँच और एस टेन बराबर एक सौ पच्चीस दिया है, डी और ए टेन ज्ञात करना है। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वेरी I am P question है। ठीक है, इस क्वेश्चन को आपको अच्छी तरीके से करना चाहे करना है। बढ़ते हैं, छः सौ छत्तीस योग प्राप्त करने के लिए ए पी नौ सत्रह पच्चीस की कितने पद होने चाहिए। ठीक है, तो यह क्वेश्चन भी आपको करना है। ठीक है, thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और हमारा सपोर्ट करें, क्योंकि मैं ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पर डालता रहता हूँ। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ बहुत ही जल्द। और जो भी विद्यार्थी बीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इस चैनल पर बहुत ही अच्छे क्वेश्चन प्रोवाइड कराए गए हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और वह क्वेश्चन आपको अक्सर परीक्षा में देखने को मिलेंगे। ठीक है, मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ बहुत ही जल्द। तब तक के लिए धन्यवाद और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।